भोजपुरी के दबंग स्टार खेसारी लाल यादव। जी हाँ, आज खेसारी लाल यादव जिस मुकाम पर हैं, कभी उस जगह के लिए वो सपनों में भी नहीं सोच सकते थे। जी हाँ, खेसारी खुद कहते हैं कि उन्होंने कभी सपने में नहीं सोचा था कि इतनी सफलता हाथ लगेगी, वो इतने बड़े आदमी बनेंगे। तो आपको बता दें कि खेसारी लाल यादव की लाइफस्टाइल की तो बात करेंगे ही करेंगे, लेकिन थोड़े से उनके संघर्षों की अगर बात हम कर लें तो जो भी खेसारी का फैंस है, डाई हार्ट फैन है, वो जानता होगा कि खेसारी कितनी कठिनाइयों से गुजर कर, कितने ताने सुनकर, कितने तोहमतें झेल कर आज खेसारी खेसारी हुए हैं। कभी कोई इन्हें लौंडा कहा करता था तो कभी कुछ कहा करता था, लेकिन खेसारी लाल यादव किसी चीज़ से, किसी भी चीज़ से डरे नहीं, रुके नहीं, वो चलते चले गए। और आज खेसारी का मुकाम भोजपुरी के उन सुपरस्टारों में से है जिनके नाम पर सबसे ज़्यादा हंड्रेड मिलियन गाने हैं। जी हाँ, खेसारी का एक गाना काफ़ी है ये बताने के लिए कि खेसारी का क्या मुकाम है भोजपुरी इंडस्ट्री में। तो चलिए शुरुआत करते हैं खेसारी के संघर्षों की। अब बात नहीं करेंगे, डायरेक्ट उनके लाइफस्टाइल की बात करेंगे। आपने देखा होगा कि खेसारी लाल यादव महंगे से महंगे ब्रांड के कपड़े पहनते हैं। जी हाँ, आपको पता है कि जब वो बिग बॉस में जा रहे थे तो संभावना सेठ के साथ तकरीबन उन्होंने अपने कपड़ों पर, महंगे ब्रांडेड कपड़ों पर लाखों रुपए खर्च कर दिए। खैर आगे बढ़ते हैं, अगर उनकी लाइफस्टाइल की बात करें तो कभी खेसारी लाल यादव के पास साइकिल हुआ करती थी, लेकिन आज उनके पास बुलेट से लेकर फॉर्चूनर कारों का काफिला है। जी हाँ, आपको ये भी बता दें कि फॉर्चूनर कार खेसारी लाल यादव को बहुत पसंद है, इसलिए वो गांव में भी अपने लिए फॉर्चूनर कार ही खरीद कर रखते हैं। साथ ही बुलेट के बहुत बड़े प्रेमी हैं खेसारी लाल यादव, तो इसलिए उनके खेमे में तकरीबन पाँच से छः बुलेट है। जी हाँ, लोगों को हैरानी होगी, लेकिन खेसारी लाल यादव जो भी उनके बुलेट का मॉडल उन्हें अच्छा लगता है, नया अच्छा लगता है, वो तुरंत उसे बाय कर लेते हैं। वहीं उनके कारों की बात करें तो उनके पास दो लग्जरी कार है, वो भी फॉर्चूनर की है। जी हाँ, जिसकी कीमत ही तीस से पैंतीस लाख रुपए बताई जाती है। आपको ये भी बता दें कि खेसारी बहुत ही महंगे ब्रांड की घड़ियाँ भी वेयर करते हैं। रही बात गोल्ड की, तो आप सभी को बताने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि गोल्ड खेसारी इतना वेयर करते हैं कि भोजपुरी इंडस्ट्री में उनसे बड़ा गोल्ड वेयर करने वाला नहीं है और उनसे ज़्यादा भोजपुरी में किसी के पास गोल्ड नहीं है। और आपको ये बता दें कि उनके घर की कीमत तो मुंबई के मीरा रोड में उनका अपना बंगला है और बताया जाता है कि खेसारी लाल यादव ने कई जगह प्रॉपर्टीज़ में इन्वेस्ट किया है। जानने वाले ये कहते हैं कि मुंबई में 10 से 15 तो सिर्फ खेसारी के फ्लैट्स हैं। अगर उनकी कुल नेटवर्थ देखी जाए, वैल्यू उनके प्रॉपर्टी से लेकर वो जो भी ब्रांड यूज़ करते हैं उनकी, तो 300 से 400 करोड़ कहीं नहीं गया। जी हाँ, 300 से 400 करोड़ रुपए। लोगों को ये लगेगा कि कैसे खेसारी लाल यादव इतना कमा लेते हैं। तो आपको बता दें कि पर फिल्म खेसारी लाल यादव 45 से 50 लाख रुपए लेते हैं। स्टेज शो वो अगर मुंबई और महानगरों में कर रहे हैं तो फिर उसका रेट 8 लाख है। जी हाँ, अगर वो छोटे कस्बे में कर रहे हैं तो उसका रेट 4 से 5 लाख रुपए है। और अगर खेसारी लाल यादव गाने गा रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि उनको एक गाना जो भी वो गाते हैं उसकी कीमत 3 से 4 लाख रुपए। फिल्मों में वो प्रॉफिट भी शेयर करते हैं, साथ ही साथ ब्रांड इंडोर्समेंट भी करते हैं और रही सही कसर वो चुनाव में पार्टियों का प्रचार कर कर निकाल लेते हैं। अब खेसारी अब नाम नहीं ब्रांड बन चुके हैं भोजपुरी इंडस्ट्री में। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।